पुलिस सड़क पर चेकिंग कर रहे थी, तब ही वहाँ पर तीन गारी आती है पहली गारी वाला कहता है, मैं एक आर्मी ओफिसर हूँ दूसरा गारी वाला कहता है, मैं एक खुपी आइजेंसी में काम करता हूँ और दीसरा गारी वाला कहता है, कि मैं एक तीचर हूँ, और तीनों अपनी अपनी आइडेंटिटी कार्ट दिखाते हैं, पुलिस तोरण समझ जाती है, कि तीनों में कौन जूट बोल रहा है, कैसे, पुलिस को ये कैसे समझता है, क्या आप बता सकते हैं, लोजुकर आपी, चलिए, इसका अंसर देखते हैं, दूसरा गारी वाला जूट बोल रहा है, क्योंकि कोई भी खुपी आजेंसी वाला अपनी आइडेंटिटी रिवेल नहीं कर सकता, और उसने तो रिवेल कर दी, मतलब वो जूट बोल रहा है, वो फेक है, पुलिस उसे फकर लेती है, चलि अब नौर्थ के डिरेक्शन में, अब रहामन कंफ्यूज हो जाता है, कि उत्तर दिशा कौन सी है, लेफ्ट, राइट या सीधी, तो लॉजिकल अर्मिक्या आप बता सकते हैं, रोहन को किस डिरेक्शन में जाना चाहिए, सोचे और मुझे आपका अंसर कमेंट करके बताए चलिए, इसका अंसर देखता है, चौराय पर ध्यान चे देखिए, सुबा हो चुकी है, और सामने से सूरज निकल रहा है, अब सूरज हमेशा इस्ट से निकलता है, और नौर्थ हमेशा इस्ट के लेफ्ट साइड में होता है, मतलब रमन को लेफ्ट जाना चाहिए, रमन य तो देखते हैं कि एक आदमी का खून हो गया है। मेहुल क्राइम सीन पे पहुच जाता है और सबसे पूच चाज करता है। ओनर कहता है मैं तो कैश काउंटर पे था आवाज सुनकर बाहर चला गया था जब वापस आया तो यह आदमी मरा हुआ था। स्टाफ मेंबर कहता है मैं तो इससी आदमी की कटिंग कर रहा था मैं भी आवाज सुनके तुरंट बाहर चला गया था एक और कस्टुमर कहता है MALE मैं तो मेरे नमलर आने का इंतजार कर रहा था यह आदमी बाठ ताइम लगा रहा था। वेहुल अपकी बाते सुनता है और राइट जाने से पहले के फुटेजिस देखता है और तुरन समझ जाता है कि खुणी कौन है कैसे क्या आप बता सकते लोजकल आर्मी खुणी कौन है आवास के पहले इसका मडर हुआ उसके हैस देखिए थूरा ठक्तल होना बचा हुआ था और अगर स्टार्प मेंबर आवास सुनते से बाहर चला गया तो पूरा ठक्तल किस ने किया ये जूट बोल रहा है इसीने मडर किया है मैं उसे पकड़ लेता है चलिए